मिजोरम में पाई गई उड़ने वाली छिपकली। वैज्ञानिकों ने उड़ने वाली छिपकली को ढूंढ निकाला है। वैज्ञानिकों ने मिजोरम में उड़ने वाली छिपकली की एक नई प्रजाति का पता लगाया है। यह छिपकली मिजोरम में पाई गई है, इसलिए इसका नाम राज्य के नाम पर मिजोरम पैराशूट गेको या गेको मिजोरमेंसिस नाम रखा गया है। हालांकि नई प्रजाति का एक नमूना 20 साल से अधिक समय पहले एकत्रित किया गया था, लेकिन इसके रिश्तेदारों के बीच अंतर का अब मूल्यांकन किया गया है। संबंधित रपट पत्रिका सलामंद्रा में प्रकाशित हुई है, जिसका सह-लेखन शोध के छात्र जिशान मिर्जा ने किया है। एक बयान में कहा गया कि अतीत में अधिकतर खोजों में पक्षियों और स्तनधारियों जैसे करिश्माई जीवों पर ध्यान केंद्रित किया गया है, जैसे सरीसृप प्रजाति की खोज नहीं हुई है। इस क्षेत्र के मेरे अपने सर्वेक्षण में कई नई प्रजातियों का खुलासा किया गया है, जिसमें सालाजार का पिट वाइपर भी शामिल है, जिसका नाम बच्चों की पसंदीदा फंतासी उपन्यास श्रृंखला हैरी पॉटर के एक पात्र के नाम पर रखा गया है। उन्होंने कहा कि घने जंगलों के कारण पूर्वोत्तर भारत की वन्य जीव उतने प्रसिद्ध नहीं हैं जितने की जितने की हो सकते हैं। हालांकि हाल के घटनाक्रम ने पहुंच को खोल दिया है। माना जा सकता है कि गेकोस छिपकलियां जल्द से जल्द विकसित होने वाले समूह में से एक हैं। इस समूह में सभी छिपकलियां, सांप और उनके करीबी रिश्तेदार शामिल हैं, जिनके पूर्वज सैकड़ों लाखों साल पहले जीवाश्म दस्तावेजों में पहली बार दिखाई थे दिखाई दिए थे। शुरुआती गेकोस ने 10 करोड़ साल पहले ही अपनी प्रमुख विशेषताओं को विकसित कर लिया था। आनुवांशिक अध्ययन और संरक्षित अवशेषों से पता चला है कि उन्होंने अपने पैरों पर चिपकने वाले पैड विकसित किए थे, जो उन्हें सूक्ष्म बालों के नेटवर्क के उपयोग के माध्यम से लगभग किसी भी सतह पर बढ़ने की क्षमता प्रदान करते थे। वैज्ञानिकों ने कहा कि अन्य अनुकूलन जै, अनुकूलन जैसे शिकारियों को विचलित करने या अंधेरे में अच्छी तरह से देखने के लिए अपनी पूंछ को छोड़ने जैसी विशेषताओं ने उन्हें सबसे सफल छिपकली समूह में से एक बनने में मदद की है। गेको समूह, मिजोरम पैराशूट गेको छिपकली।